आज हम लोग एक ऐसे मुद्दे पर बातचीत करेंगे जो कि हर एक एक्टर के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। दोस्तों, आप लोगों ने देखा होगा कि कुछ एक्टर ऐसे होते हैं जो कि एक्टिंग तो बहुत अच्छा कर लेते हैं, लेकिन उनके सामने एक प्रॉब्लम आ जाती है डायलॉग को भूलने की। वो जो है अपने स्क्रिप्ट को अच्छे से याद नहीं कर पाते और जब कैमरे के सामने जाते हैं तो साथियों अपने स्पीच को भूलने लगते हैं, जिसके कारण उनकी एक्टिंग ख़राब हो जाती है। तो साथियों, आज हम लोग इसी संदर्भ में बातचीत करेंगे कि अपने डायलॉग को अगर हम लोगों को याद करना है तो कैसे याद करें, किस तरीके से याद करें कि जब हम लोग एक्ट करें तो उस समय अपने स्पीच को भूले नहीं और हमारा एक्टिंग अच्छा हो, पब्लिक उसको पसंद करे। जैसे जब आप लोग जाते हो ऑडिशन देने के लिए तो साथियों वहाँ जाने के बाद सबसे पहले आपको कास्टिंग डायरेक्टर जो है स्क्रिप्ट देता है और आप जो है उस स्क्रिप्ट को लीजिए। लेने के बाद कोई एकांत जगह देखिए, वहाँ जाकर बैठ जाइए। बैठने के बाद कम से कम दो से तीन बार ध्यान से उसको पढ़िए। यानी दोस्तों, मेरे कहने का अर्थ सीधा-सीधा है कि जब आप लोग पढ़ते हो लाइन को तो एक-एक लाइन को, एक-एक शब्द को ढूंढने की कोशिश कीजिए, उस पर अमल करने की कोशिश कीजिए कि शब्द के माध्यम से चरित्र जो है क्या कहना चाहता है। जब साथियों आप लोग एक-एक शब्द पर ध्यान दोगे तो आप जो है उस चरित्र में घुसते जाओगे और जब चरित्र में घुसोगे तो साथियों आपको अपने आप सब कुछ दिखने लगेगा। एक तरह से उस चरित्र को लेकर आपके मन में अपने आप कल्पना चलने लगेगी कि इस चरित्र का दृश्य ये हो सकता है, उस चरित्र का चेहरा ऐसा हो सकता है और ये चरित्र जो है इस तरह से बोल सकता है, इस तरह से हंस सकता है। यानी कि अगर आप ध्यान से लाइन को पढ़ेंगे तो चरित्र का पूरा दृश्य कल्पना आपके मन में चलने लगता है। तो साथियों, जब आप इस क्रिया को करेंगे, यहाँ तक पहुँच जाएंगे तो आपको लाइन जो है अपने आप याद होने लगती है। मैं तो साथियों अपने प्रॉब्लम को इसी तरीके से धीरे-धीरे समाप्त किया। जब मुझे स्क्रिप्ट मिल जाती है तो सबसे पहले मैं जो है स्क्रिप्ट को पढ़ता हूँ। पढ़ने के बाद फिर उस लाइन के अर्थ को जानने की कोशिश करता हूँ कि चरित्र जो है उस लाइन के माध्यम से क्या कहना चाहता है। तो साथियों, जब मैं लाइन के अर्थ पर अमल करता हूं तो मुझे अपने आप जो है मन में कल्पना चलने लगता है चरित्र को लेकर कि चरित्र का ये दृश्य हो सकता है, ये बैकग्राउंड हो सकता है, चरित्र जो है इस तरह से बोल सकता है। तो साथियों, जब कल्पना मन में चलने लगता है तो अपने आप धीरे-धीरे लाइन जो है याद होने लगती है। इस तरह से आप जो है याद कर सकते हैं। इसके अलावा एक उपाय और है कि जब आप सभी लोगों के हाथों में स्क्रिप्ट आ जाता है तो सबसे पहले आप जो है स्पीच को दो से तीन बार ध्यान से पढ़िए। पढ़ने के बाद कास्टिंग डायरेक्टर के पास जाइए और आपको कास्टिंग डायरेक्टर जो है खुद बताएगा चरित्र के बारे में कि चरित्र का बैकग्राउंड ये है, चरित्र जो है इस तरह से चलता है, इस तरह से बोलता है, ये खाता है, ये पीता है, यानी कि पूरा एक खाका आपको चरित्र के बारे में कास्टिंग डायरेक्टर बता देगा। और साथियों, जब आप लोग चरित्र के बारे में जान जाते हो तो आपके मन में चरित्र को लेकर एक खाका तैयार हो जाता है। तो जब खाका तैयार हो जाता है तो साथियों, जब आप लाइन को पढ़ते हो तो उस खाका के माध्यम से जो चरित्र के बारे में कास्टिंग डायरेक्टर ने बताया है तो आपको काफ़ी हेल्प मिलती है। आप जो है उसी तरीके से सोचकर लाइन को पढ़ते हो, याद करते हो, तो लाइन जो है अपने आप याद हो जाती है। इस तरीके से आप जो है लाइन को याद कर सकते हो। लेकिन साथियों, अक्सर होता क्या है कि कुछ एक्टर करते क्या है कि सीधा-सीधा लाइन को याद किए और कैमरे के सामने जाकर बोल दिए। तो साथियों, अगर आप ऐसे करेंगे तो आप जो है सिर्फ लाइन को बोलेंगे कैमरे के सामने, न ही उसमें इमोशन दिखेगा चरित्र का, न ही आप जो है चरित्र में घुस पाएंगे, तो आपका एक्टिंग जो है सीधा खराब हो जाएगा। तो मेरी आप लोगों से प्रार्थना है कि अगर आपको ये दिक्कत है, ये परेशानी है लाइन भूलने की, तो साथियों आप भी प्रैक्टिस कीजिए इसी तरीके से, आपका समस्या दूर होना ही होना है, उसमें कोई शक नहीं है। तो आज के लिए यही जानकारी है। अगर हमारी वीडियो आप सभी लोगों को अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलिए। दोस्तों, अब मैं आप सभी लोगों से फिर मिलूंगा अपने नए वीडियो में एक नया जानकारी लेकर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।